हाई गाईस इर्ट स्वागत करता हूं आपका और अभी मैं जा रहा हूं जैपूर जंक्शन पुंजन को लेने जोदपूर से आ रही है वो उसकी सवा नोबजे की ट्रेन है अभी कौने नोबज़ रहे हैं अभी मतलब जैपूर में भी आभी नाइट लोकटान लगा हूँ है आट बज़े के पाद तो मैं आपको पताता हूं अभी रोड़ का क्या हाल रह और जैपूर जैपूर जंक्शन पर ही जो सारी ट्रेन्ज होती है जैपूर में वह तो आती है और इसके अलावा दो जैपूर नोर है जैपूर में गांदी नगर और दुर्गपूरा रेलवे स्टेशन एंड तुम आपको पूरा देखाऊंगा कि कैसा है अगर आप जैपूर की बाहर है पहली बार हो सकते हैं देखो उस्टाप से बाकी देख अभी मैं पहले तो आपको बता दो ट्रैफिक कितना है इस काफी कम भी एड नोड आउट जो नॉर्मल होती उसका तो दस परसेंट भोल सकते हैं यास इतर मैं पहुच चुका हूं जैपूर जंक्शन पे और मैं आपको दिखाता हूं इसका पूरा लुक मुला जरू तो दो अटो इस इस एकथ हैं विए अदर जाने के लिए प्लैट फॉम टिक्ट ले लिए पचास रुपे का मिलता है इस प्लैट फॉम टिकट अंदर जो भी अगर लेने आता है किसी को तो इसके के लिए लेना जरूरी है तो इधर में आपको दिखाता हूं कैसा है और कितना मतलब क्या है इधर से आप सफ़ाई वही देखते हैं और ये भी आपको बता देता हूं कि जैपूर जंशन जो इधर पड़ता है सिंधी कैम्प जहां सारी बसे लगती है जहां से जैपूर की उस अभिजे रित्वर और हुआचक्ना जो आएफ ट्रेन है यह जैपूर तूंदेली सलसराई रोहिला लेखूर दिली स्पेशल ट्रेन गोंग मतलि तो काफी जीज़ादा ट्रेन चलति स्पेशल चलति जपूर भी सिर व्यए जो जैपूर दिल्ली स्पेशिल चलती दकित्य गंटे में पहुचा देती है और जो अभी ट्रेन आ रही है वह है जयाफुर इस्पेशल भी ज года मंबाई यहां से पहुच जाते हैं 13 घंटे में को जैनको लुच 5 धह घाल गोच यहां जोगी है गुंजन की ट्रेन गुंजन की ट्रेन नहीं गुंजन जिसमें आ रहे है वह वाली ट्रेन तो इधर आ गई है गुंजन और मैंने आपको पूरा इसमें जैपुर जंक्शन का ट्योर करवाया तो शेयर कर देना वीडियो अगर अभी तक नहीं किया है धन्यवाद वीडियो देखने के लिए